आज शेयर कर रही हूँ bina aata guthe एक कप गेहूँ के आटे से बने बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप नाश्ते के तौर पे तो बना सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। और एक बार ये नाश्ता बनाने के बाद ये नाश्ता आपको इतना पसंद आएगा कि आप हर बार इस नाश्ते को बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आएगा तो वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाश्ते को बनाने के लिए गैस पे रखेंगे पैन या फिर कढ़ाई और उसमें डालेंगे एक कटोरी के करीब पानी। मैं आज यहाँ मेजरमेंट कटोरी से कर रही हूँ ताकि आपको बनाने में थोड़ा सा आसानी हो। पानी डालने के बाद यहाँ फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। ज़्यादा तेल का आप इस्तेमाल ना करें, एक चम्मच तेल ही बस डालें। तेल डालने के बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे, यानी कि एक चौथाई चम्मच के करीब नमक डाल देंगे और पानी में जैसे ही अच्छा सा एक उबाल आ जाए, यानी कि पानी अच्छे तरीके से गर्म हो जाए, तो अब हम इसमें डाल देंगे गेहूँ का आटा। तो मैं यहाँ जिस कटोरी से पानी ली हूँ उसी कटोरी से आधा कटोरी गेहूँ का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। इस मेजरमेंट को आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि जितना आप पानी इस्तेमाल कर रहे हैं उसका आधा आपको गेहूँ का आटा इस्तेमाल करना है, तभी हम एकदम गेहूँ के आटे का परफेक्ट सा डो बना के रेडी कर पाएंगे। जैसे ही आप गेहूँ का आटा डालें तो इसको फटाफट से मिक्स कर दें ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना बने और गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इसे हम अच्छे तरीके से पकाएंगे जब तक ये डो के फॉर्म में ना आ जाए और पैन को बिल्कुल अच्छे तरीके से ना छोड़ दे। तो देखिए अब ये डो अच्छे तरीके से लग के रेडी हो चुका है। तो अब गैस को बंद कर देंगे और इस गुथे हुए आटे को हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसे अच्छे तरीके से हम ठंडा कर लेंगे। तो चलिए आप इसे पंखे के हवे में ना रखें, इसी तरीके से छोड़ दें ताकि ये ड्राई ना हो। अब गैस पे रखेंगे कढ़ाई और उसमें डालेंगे बस एक चम्मच के करीब तेल। ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, बस एक ही चम्मच के करीब आप तेल डालें। तीखे के लिए हरी मिर्च डाली हूँ, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च को डाल लेंगे और हरी मिर्च जैसे ही भुन जाएगा इसमें हम डाल देंगे दो मीडियम साइज के प्याज को बारीक चॉप करके। प्याज को डालने के बाद प्याज को बस थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक हम भून लेंगे। प्याज को हमें बिल्कुल भी ज़्यादा भून के लाल नहीं करना है, बस प्याज जैसे ही सॉफ्ट हो जाए गैस को बंद कर देंगे। अब देखिए मैं इस स्टेज में बिल्कुल भी कोई भी मसाले का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। मैं इसमें एक चीज़ और डालने वाली हूँ जिसके कारण फीलिंग हमारी काफ़ी टेस्टी और चटपटी बन के रेडी हो जाएगी। तो जैसे ही प्याज भुन जाएगा गैस को बंद कर देंगे। अब लेंगे एक छोटा वाला मिक्सर का जार और इसमें मैं डालूंगी आधा कटोरी के करीब नमकीन। जो मार्केट में नमकीन मिलते हैं ना, बस मैं वही इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको जो भी पसंद हो आप यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्सर के जार में डालने के बाद इसका हम दरदरा सा पाउडर बना के हम रेडी कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके का, एकदम इसको माहीन पीस कर ना रेडी करें, इस तरीके से दरदरा होना चाहिए, इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। आप जो भी नमकीन इस्तेमाल कर रहे हैं उसको इस तरीके से दरदरा पीस लें। इस नमकीन में बहुत सारे मसाले होते हैं जिसके कारण हमारी फीलिंग जो है काफ़ी चटपटी बनती है। अब भुने हुए प्याज में इस नमकीन को हम डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पे आप एक बार फीलिंग को चेक कर लें कि इसमें नमक है कि नहीं है। तो देखिए मुझे ये फीलिंग थोड़ी सी फीकी लग रही थी तो मैं इसमें थोड़ा सा ऊपर से नमक स्प्रिंकल कर ले रही हूँ और बस इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और ये हमारी काफ़ी चटपटी सी जो फीलिंग है वो बन के रेडी हो चुकी है। अब चलिए इसे हम साइड में रख लेते हैं।
इतने देर में आटा भी बिल्कुल अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है। अब हाथों में थोड़ा सा तेल लगा के इसको थोड़ा सा हम गूँथ लेंगे ताकि ये थोड़ा सा चिकना हो जाए। बहुत फटाफट वाली रेसिपी है। अगर आपको ये प्रोसेस नहीं करना है, यानी कि आटा नहीं इस तरीके से लगाना है, तो आप घर में जिस तरीके से रोटी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से आटा लगा के भी आप रेडी कर सकते हैं, लेकिन दोनों का टेस्ट में बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है। इस तरीके से अगर आप नाश्ता बनाते हैं तो नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी और टेस्टी बनता है और थोड़ा सा सॉफ्ट भी बनता है। तो आपको जिस भी तरीके का बनाना हो आप बना सकते हैं। अब इस गुथे हुए आटे से हम दो लोई बना लेंगे। जिस तरीके से घर में रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा आप छोटा लोई बनाएँ। अब इसे हम बेल लेंगे। जिस तरीके से रोटी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसे बेलना है। अगर बेलते वक्त ये चिपके तो थोड़ा सा सूखा आटा लगा के बहुत आसानी तरीके से दो रोटी बेल के आप तैयार कर लें। रोटी बेलते समय आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसे रोटी से थोड़ा सा आप मोटा बेलें, यानी कि घर में जितना मोटा आप रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा आप इसे मोटा बेल के रेडी करें। इसके बीच में हम रख देंगे अपना प्याज वाली फिलिंग। तो मैं यहाँ चार चम्मच के करीब प्याज की फिलिंग रखी हूँ। अच्छी क्वांटिटी में आप प्याज की फिलिंग को डालिएगा। प्याज की फिलिंग फैलाने के बाद इसके ऊपर हम दूसरी रोटी डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से चारों तरफ से चिपका देंगे, यानी कि हाथों से बस हम हमें दबा देना है। अब इसको एक ही शेप में बनाने के लिए इतना ही बड़ा आप घर में कोई भी कटोरी ले लें और उसी कटोरी से इसके साइड्स को हम काट के हटा देंगे। और देखिए ये चारों तरफ से कितने अच्छे तरीके से चिपक चुके हैं। बस इसी तरीके से हम सभी को बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ फ़िलहाल तीन बनाई हूँ और तीनों अच्छे तरीके से बना के मैं रेडी कर ली हूँ। अब चलिए अब इसे पकाने के लिए गैस पर रखेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ तीन चम्मच के करीब तेल। आप चाहें तो इसे पैन में भी बना सकते हैं, बिना तेल के भी ये बहुत आसानी तरीके से बन जाता है। अगर आप बिना तेल का बना रहे हैं तो याद रखिएगा कि आप नॉन स्टिक पैन में बनाइएगा। जैसे ही तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाएगा, एक पराठे को हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसे आप थोड़ा सा एक बात ध्यान में रखिएगा कि आप इसे जब भी पलटे तो इस बात से आपका आपको ध्यान होना चाहिए कि ये नीचे से अच्छे तरीके से क्रिस्पी हो जाना चाहिए, तभी आप इसे पलटें। अगर आप थोड़ा सा भी पलटने में इधर से उधर कीजिएगा तो ये टूट जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और देखिए गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इसे हम अच्छे तरीके से क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। और देखिए कितना सुंदर ये देखने में लग रहा है, कोई बता नहीं सकता है कि आप इसे bina aata guthe बना के रेडी किए हुए हैं। बस इस नाश्ते को बनाते समय आप एक ही बात का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इसे पलटे तो इस बात का ध्यान होना चाहिए कि ये नीचे से अच्छे तरीके से क्रिस्पी हो गया होगा, तभी आप इसे पलटें। और इसे पलटते समय गैस का फ्लेम यानी कि पकाते समय गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखिएगा। बस अब इसी तेल में मैं बचे हुए नाश्ते को भी बना के रेडी कर ले रही हूँ। तो देखिए मैं यहाँ सारे नाश्ते बना के रेडी कर ली हूँ। तो आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, नाश्ते के तौर पे सर्व कर सकते हैं। छोटी मोटी सी भूख लगे तो आप इस रेसिपी को बना के एंजॉय कर सकते हैं। ये नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी और सॉफ्ट भी बनता है अंदर से। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी आज की ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी।